Boneless chicken fry tandoori की रेसिपी बनाते हैं, जो बहुत ही आसानी से आप बिना तंदूर के अपने घर पर बना सकते हैं। तो ये बढ़िया सी स्टार्टर की रेसिपी बनाने के लिए हम लेंगे साढ़े सात सौ ग्राम चिकन। Boneless Chicken है तो इसके थोड़े बड़े पीसेस कर लेंगे और इसे मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, आधे नींबू का रस इसमें डाल लेंगे, नमक चिकन के हिसाब का डाल लेते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चिकन को हमें मैरिनेट करना है करीब आधे घंटे के लिए। आगे का मसाला बनाने के लिए आधा कप गाढ़ा दही या फिर पानी निकाला हुआ दही ले लेंगे। इसमें पाउडर मसालों में डालेंगे एक चम्मच भरकर ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, तीन चम्मच भरकर डाल लेते हैं कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। इसे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा चिकन पर। और तीखेपन के लिए डाल लेंगे एक चम्मच भरकर तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच भरकर डालते हैं गरम मसाले का पाउडर, एक चम्मच भरकर डालेंगे चाट मसाला, कसूरी मेथी है एक बड़ा चम्मच भरकर भुनी और क्रश की हुई। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। दही गाढ़ा है इसलिए हम इसे अच्छी तरह से मैश करके सारे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। ये मसाला अच्छा सा रेडी हो जाए इसके बाद हमें इसे डाल देना है मैरिनेट किए हुए चिकन पर। तो सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। चिकन का दूसरा मैरिनेशन भी हो चुका है। अब हमें इसमें कोयले का धुआं देना है ताकि बढ़िया सा तंदूर का फ्लेवर आ जाए चिकन पर। तो जलता हुआ कोयला रख लेते हैं, इस पर थोड़ा सा तेल या घी डाल देंगे। अब ढक देंगे, कोयले के धुएं का सारा फ्लेवर चिकन में आ जाए इसके बाद 10 मिनट बाद ढक्कन हटा लेते हैं। अब चिकन को पकाने के लिए पैन में डालेंगे तीन बड़े चम्मच भरकर तेल। तेल मीडियम फ्लेम पर गर्म हो जाए इसके बाद एक एक करके सारे चिकन के पीसेस रख लेते हैं। हाई फ्लेम पर चिकन को पकाएंगे करीब चार से पाँच मिनट के लिए। इस तरह पकाने से चिकन का पानी सारा सूख जाएगा और चिकन पर अच्छा सा तंदूरी मार्क भी आ जाएगा। पलटकर इसे फिर से तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। चिकन इस तरह से तीस से चालीस परसेंट तक पक जाएगा। आगे इसे और नरम मुलायम पकाने के लिए हम इसे ढक देते हैं। लो फ्लेम पर इसे पकने के लिए छोड़ देंगे करीब बारह से पंद्रह मिनट के लिए। चिकन अच्छी तरह से पक कर नरम मुलायम हो जाए इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। अब ये सारा चिकन हम निकाल कर अलग रख लेते हैं। चिकन को निकालने के बाद जो मसाला बचा हुआ है इसमें हमें डालना है एक मीडियम साइज़ की प्याज स्क्वायर कट की हुई, शिमला मिर्च है एक और एक टमाटर है जिसे मैंने स्क्वायर कट कर लिया है। ये सारी चीज़ें डालने के बाद फ्लेम को फिर से हाई कर लेंगे और करीब एक मिनट के लिए सभी चीज़ों को चलाते हुए हम पका लेंगे। शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाए इसके बाद हम सारा चिकन इसमें डाल देते हैं। आधे नींबू का रस चिकन पर निचोड़ लेंगे। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते भी डाल लेते हैं।
अब फिर से फ्लेम हाई कर लेना है। अच्छी तरह से चलाते हुए चिकन को सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेते हैं। चिकन पर सारा मसाला अच्छी तरह से लिपट जाए, इसके बाद हम फ्लेम बंद कर देंगे। तो ये मज़ेदार सा दिखने वाला बेहद लजीज बोनलेस तंदूरी चिकन बनकर रेडी हो गया है। इसे सर्व करने के लिए आपको चटनी सैलेड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये अपने आप में ही एक कंप्लीट रेसिपी है।